जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज के वीडियो क्लास ट्वेल्व का फाइनल बोर्ड या एग्जाम्स की तैयारी करने वाले हर एक स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले। दोस्तों, जितने भी स्टूडेंट इक्कीस मार्च को History के बोर्ड एग्जाम देने वाले, आप सभी लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखेगा, क्योंकि दोस्तों इस Chapter इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्व के History का जो Chapter 1 है हड़प्पा सभ्यता है, इस Chapter में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आज की वीडियो में कवर करेंगे। दोस्तों देखा जाए तो हड़प्पा सभ्यता से दोस्तों सबसे ज़्यादा आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऑब्जेक्टिव के दृष्टिकोण से। यदि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेते हैं तो आपका हड़प्पा सभ्यता से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ठीक है। दोस्तों आपके पास समय बहुत कम है, इसलिए दोस्तों आपका ये जो वीडियो है वो रिवीजन रिवीजन के उद्देश्य से बताया जा रहा है, ठीक है। दोस्तों आपको देखना क्या है कि पचास क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का आंसर आप सही से कर पा रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो पचास क्वेश्चन में से बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर आप जान रहे होंगे, ठीक है। लेकिन दोस्तों आपको देखना क्या है कि आप पचास क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का आंसर सही से कर पाए, प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखेगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज के सुपर फास्ट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन फ्रेंड जो कि आपके स्क्रीन पर है कि हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है। काफी ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन फ्रेंड कि जो हड़प्पा है वो कौन सा नदी के किनारे स्थित है। तो दोस्तों ये जो हड़प्पा है वो रावी नदी के किनारे स्थित है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा रावी नदी। यदि बात करें फ्रेंड ये जो हड़प्पा है इसकी खोज किसके द्वारा किया गया, तो दोस्तों इसकी जो खोज है वो उन्नीस सौ इक्कीस में दोस्तों दयाराम साहनी के द्वारा किया गया। ये कौन सा नदी के किनारे है, तो रावी नदी के किनारे, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया आपके स्क्रीन पर कि मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था। आने ये मोहनजोदड़ो है जो कि हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्रमुख स्थल है, इसकी खोज जो है, इसकी उत्खनन जो है वो किसके द्वारा किया गया, तो इसका जो खोज है फ्रेंड वो राखल दास बनर्जी के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा राखल दास बनर्जी। कब किए थे फ्रेंड, तो उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में किया था, ठीक है। और ये जो मोहनजोदड़ो है वो कौन सा नदी के किनारे स्थित है, तो ये जो मोहनजोदड़ो फ्रेंड वो सिंधु नदी के किनारे स्थित है। तो कई बार क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा कि मोहनजोदड़ो का खोज कब हुआ, तो उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में। कौन सा नदी किनारे है, तो सिंधु नदी के किनारे है। और खोज किसने किया, तो राखल दास बनर्जी। दोस्तों आपको पूरा डिटेल में पढ़ना ताकि आपका ये जो क्लास ट्वेल्व का फाइनल बोर्ड एग्जाम होगा उसमें आपका एक भी एमसीक्यू क्वेश्चन छूटने की संभावना, एक भी एमसीक्यू क्वेश्चन नहीं छूटेगा, इसलिए आपको एकदम डिटेल बाय डिटेल पढ़ना, ठीक है। नेक्स्ट थ्री में दिया है कि हड़प्पा सभ्यता में हल के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए। काफी ज़्यादा भी क्वेश्चन ये जो हड़प्पा सभ्यता है इसमें जो हल का प्रमाण मिला था वो इनमें से कौन सा स्थान से मिला था वो आपको बताना है। दोस्तों हल का प्रमाण जो है वो कालीबंगा से मिला था। तो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा कालीबंगा। और यदि बात करें ये जो कालीबंगा है वो कौन सा राज्य में स्थित है, तो ये जो कालीबंगा फ्रेंड वो राजस्थान में स्थित है, ठीक है। तो क्वेश्चन में आपसे पूछा भी जा सकता है कि कालीबंगा कौन सा राज्य में है, तो राजस्थान में। इसकी खोज किसने किया, तो अलमानंद घोष के द्वारा किया गया था। कब किया गया फ्रेंड, तो उन्नीस सौ बावन ईस्वी में जो है वो कालीबंगा का खोज किया गया था। नेक्स्ट फोर में दिया गया कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा शहर कौन सा था। काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसका सबसे बड़ा शहर कौन सा था। तो दोस्तों मैं यहाँ पे ऑप्शन आपको नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि दोस्तों इससे काफी ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है, इसलिए आपको डायरेक्ट आंसर बताया जाएगा, तो आप लोग प्लीज अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ी स्थल की बात करें तो सबसे बड़ा जो स्थल है वो मोहनजोदड़ो था। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा मोहनजोदड़ो। इसकी खोज किसने किया, तो राखल दास बनर्जी। और यह कहाँ पर स्थित है, तो पाकिस्तान में स्थित है, ठीक है।
नेक्स्ट फाइव में दिया गया कि लोथल कहाँ स्थित है। काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम्स के लिए कि लोथल है वो कौन सा राज्य में स्थित है। तो दोस्तों लोथल जो है वो गुजरात में स्थित है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा गुजरात। और इसकी खोज किसने किया? तो एस आर राव के द्वारा दोस्तों लोथल का खोज किया गया था। ये जो लोथल है फ्रेंड वो भोगवा नदी के किनारे स्थित है। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि जो लोथल है वो कौन सा नदी के किनारे स्थित है? तो भोगवा नदी के किनारे। कौन इसका खोज किया? तो एस आर राव के द्वारा खोज किया गया था। नेक्स्ट सिक्स में दिया गया कि सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी के निवासियों का कौन सा धातु का ज्ञान नहीं था। काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए, कई बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है कि यहाँ के लोगों को जो है वो कौन सा धातु का ज्ञान नहीं था, सोना, चांदी, लोहा या फिर तांबा। तो दोस्तों इन लोगों को लोहा के बारे में जो है वो कोई भी ज्ञान नहीं था। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा लोहा। दोस्तों लोहा जो है अभी तक सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त नहीं हुआ, तो ये तो इसका मतलब ये होता है कि लोहा के बारे में इन लोगों को ज्ञान नहीं था, ठीक है। नेक्स्ट सेवन में देखें कि ढोलावीरा का खोज किसने किया था। काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये जो ढोलावीरा है इसकी खोज किसके द्वारा किया गया? तो दोस्तों ढोलावीरा का जो खोज है फ्रेंड वो आर एस बिष्ट के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आर एस बिष्ट। दोस्तों इसका पूरा जो नाम है वो रविंद्र सिंह बिष्ट होता है। और ये जो ढोलावीरा है वो कौन सा राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ढोलावीरा जो है वो गुजरात में स्थित है, ठीक है। तो आपको एकदम अच्छी तरीके से याद कर लेना है। और कौन सा नदी के किनारे फ्रेंड? तो ढोलावीरा जो है वो लूनी नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट एट में जो कि काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके एग्जाम से ले कि मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में किसने की? काफी ज़्यादा आसान क्वेश्चन है ये जो मोहनजोदड़ो है इसकी खोज 1922 ईस्वी में किया गया था, तो किसके द्वारा किया गया था? जैक बोर्ड में दोस्तों 2017 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो दोस्तों मोहनजोदड़ो जो जो खोज है वो राखल दास बनर्जी के द्वारा उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में किया गया। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो मोहनजोदड़ो कौन सा नदी किनारे स्थित है? तो सिंधु नदी किनारे। नेक्स्ट नाइन में देखा कि सिंधु घाटी सभ्यता में हल का प्रमाण मिला है। काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2015 में आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा गया कि जो सिंधु घाटी सभ्यता में हल का प्रमाण मिला था वो कौन सा स्थान से मिला था? तो दोस्तों हल का प्रमाण जो है वो कालीबंगा से मिला था। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा कालीबंगा। कालीबंगा कहाँ पर है, कौन सा राज्य में है? तो राजस्थान में। इसकी खोज किसने किया? तो अलमानंद घोष ने। कब किया था फ्रेंड? तो उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, ठीक है। नेक्स्ट टेन में देखिए कि सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी। काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपका बोर्ड एग्जाम में 2016 और 2020 में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी की बात करें तो सिंधु घाटी सभ्यता की जो जुड़वा राजधानी वो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी कहा जाता था। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। दोस्तों ये जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो थे ये पूरा सिंधु घाटी सभ्यता में काफी ज़्यादा विकसित स्थल थे, तो इसीलिए दोस्तों हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता का जुड़वा राजधानी कहा जाता है। नेक्स्ट इलेवन देखिए कि हड़प्पा को उत्खनन किया उत्खनन किया था। दोस्तों 2018 में आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा गया कि जो हड़प्पा है इसकी उत्खनन किसके द्वारा किया गया। तो काफी ज़्यादा आसान क्वेश्चन फ्रेंड कि हड़प्पा का जो उत्खनन है वो दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दयाराम साहनी के द्वारा। कब किया था फ्रेंड? तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में किया था। और यदि क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि हड़प्पा का जो खोज है वो किसके नेतृत्व में हुआ था, तो जॉन मार्शल के नेतृत्व में हुआ था, ठीक है। और जॉन मार्शल का जो कार्यकाल फ्रेंड वो 1902 से लेकर के 1928 तक जो है वो जॉन मार्शल का कार्यकाल था।
देखिए देखते हैं हम लोग ट्वेल्व में दिया गया कि भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है। दोस्तों हमारे भारतीय पुरातत्व जो है इसका पिता किसके कहा किसे कहा जाता है? क्लास ट्वेल्व का जो बोर्ड एग्जाम है उसमें 2018 में पूछा गया। तो दोस्तों भारतीय पुरातत्व का जो पिता है वो अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा अलेक्जेंडर कनिंघम। अगला क्वेश्चन थर्टीन में दिया जो कि काफी ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके एग्जाम से लिए कि सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल मृतकों का टीला के रूप में विख्यात है। अन्य ये जो सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल है जिसे मृतकों का टीला कहा जाता था? तो दोस्तों हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जो फ्रेंड वो मृतकों का टीला कहा जाता था। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। दोस्तों क्वेश्चन में आपसे घुमा के ऐसे भी पूछा जा सकता है कि ये मोहनजोदड़ो का जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या होता है? तो मृतकों का टीला होता है, ठीक है। नेक्स्ट फोर्टीन में दिया गया कि डॉकयार्ड यानी गोदीवाड़ा का अवशेष किस नगर से प्राप्त हुआ था? काफी ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए कि जो डॉकयार्ड गोदीवाड़ा का अवशेष है वो इनमें से कौन सा स्थल से प्राप्त हुआ था? तो दोस्तों डॉकयार्ड और गोदीवाड़ा का जो अवशेष है फ्रेंड वो लोथल से प्राप्त हुआ था। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा लोथल से। फ्रेंड्स यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं ये सभी क्वेश्चन आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम में काफी बार पूछे जा चुके हैं और आने वाले बोर्ड एग्जाम में भी पूछे जाएंगे। तो प्लीज आप इन सभी क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा और लास्ट में पचास क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का आंसर आप सही सही जान रखते हैं प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखेगा, ठीक है। नेक्स्ट फिफ्टीन में दिया है कि मृतकों का टीला कहा गया है। ये क्वेश्चन तो आपके आगे भी बताया गया फ्रेंड, ये मृतकों का टीला किसे कहा जाता है? तो मोहनजोदड़ो जो फ्रेंड वो मृतकों का टीला कहा जाता है। इसकी खोज किसने किया? तो राखाल दास बनर्जी ने। नेक्स्ट सिक्सटीन में दिया है कि सिंधु घाटी सभ्यता में नृत्य करती हुई लड़की की मूर्ति किस स्थान से प्राप्त हुई थी? तो आपको बताना ये जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसमें जो नृत्य करती हुई लड़की की जो मूर्ति मिला था वो कौन सा स्थान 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 से मिला था? तो दोस्तों ये जो इसकी जो अवशेष मिला था, प्रतिमा मिला था, वो मोहनजोदड़ो से मिला था। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट सेवनटीन में दिया गया कि सिंधु सभ्यता के लोग का दर्पण बना हुआ था। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम से लिए कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसका जो दर्पण है वहाँ के जो दर्पण यूज करते थे वो किस चीज़ का बना हुआ था हुआ होता था। दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग होते थे जो दर्पण बना होता था वो तांबा और कांसा से बना हो, होता था। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा तांबा और कांसा। फ्रेंड जिन भाई और बहनों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को तहे दिल से धन्यवाद, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि फ्रेंड क्वेश्चन को टाइपिंग करने में काफी ज़्यादा मेहनत लगता है। और फ्रेंड मैं आप लोगों के लिए हर एक Chapter का हर एक सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन इस चैनल के प्लेलिस्ट में करवा दिया हूँ। तो यदि आपने नहीं देखा तो प्लीज जाकर देख ले, क्योंकि दोस्तों आपके पास टाइम बहुत कम है और एग्जाम जो फ्रेंड आपका मार्च महीने में होने वाला है। नेक्स्ट एटीन में देखें कि सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त तीन मुख वाले एक पुरुष देवता का योगी की मुद्रा में सिंहासन पर बैठे हुए दिखलाया गया है, जिसकी पहचान पशुपति के रूप में किसने की थी? तो दोस्तों इसकी जो पहचान है वो जॉन मार्शल के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन ये यहाँ पे राइट आंसर हो गया जॉन मार्शल। नेक्स्ट नाइनटीन में देखा कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा था? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो हड़प्पा सभ्यता है इसमें सबसे बड़ा नगर की बात करें तो सबसे बड़ा जो नगर है फ्रेंड वो मोहनजोदड़ो था। तो ऑप्शन ये यहाँ पे राइट आंसर होगा मोहनजोदड़ो, ठीक है। इसकी खोज किसने किया? तो राखाल दास बनर्जी। कौन सा नदी के किनारे स्थित है फ्रेंड? तो सिंधु नदी के किनारे।
फ्रेंड यहाँ पे कई क्वेश्चन रिपीट हुए हैं तो उससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। जो क्वेश्चन जो जो रिपीट हुए फ्रेंड वो ये सभी क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में काफी बार पूछे जा चुके हैं, इसीलिए यहाँ पे थोड़ा सा रिपीट कर दिया गया कि सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लिखना, ये सिंधु घाटी सभ्यता है इसकी जुड़वा राजधानी क्या थी। तो क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर आप लोग सभी लोग प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी वन में दिया है कि निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्रा के निर्माण में मुख्य रूप से किया जाता था। यानी आपको इनमें से कौन सा जो है कौन सा पदार्थ का जो उपयोग है फ्रेंड वो हड़प्पा सभ्यता के लोग जो है वो मुद्रा बनाने के लिए करते थे। तो दोस्तों सेलखड़ी का जो उपयोग है वो हड़प्पा सभ्यता के लोग मुद्रा बनाने के लिए करते थे। तो ऑप्शन ये ये यहाँ पे राइट आंसर होगा सेलखड़ी। नेक्स्ट हम ट्वेंटी टू में दिया है कि हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन किस प्रकार का था। काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए कि जो हड़प्पा सभ्यता है जो कि एक महत्वपूर्ण सभ्यता थी, इसकी जो प्रशासन थी वो किस प्रकार की थी। तो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी और इसकी प्रशासन जो है वो नगर पालिका जैसा थी। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा नगर पालिका जैसा, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री में दिया है फ्रेंड कि हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था। आपने आपको बताया जो हड़प्पा सभ्यता का जो विस्तार हुआ था उसका जो आकार है वो किस प्रकार का था। तो दोस्तों उसका जो आकार, आकार जो हड़प्पा सभ्यता का जो विकास हुआ है वो त्रिभुजाकार आकृति में हुआ था। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा त्रिभुजाकार। नेक्स्ट ट्वेंटी फोर में दिया गया कि तौलने की इकाई के रूप में सिंधुवासी किस अंक या गुणक का व्यवहार करते थे। यानी आपको बताएं ये सिंधुवासी थे, सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो तौलने की इकाई के रूप में दोस्तों वो किस गुणक या अंक का प्रयोग करते थे। तो ये लोग दोस्तों सोलह का सबसे ज़्यादा प्रयोग करते थे। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा सोलह। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव में दिया गया फ्रेंड कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता थी। काफी ज़्यादा भी क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के, ये जो हड़प्पा सभ्यता है वो कौन से युग की सभ्यता है। तो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता जो है वो एक कांस्य युगीन सभ्यता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा कांस्य युगीन सभ्यता, क्योंकि दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के लोग ही सबसे पहले कांस्य धातु का प्रयोग किया था, तांबा और टीन को मिलाकर कांस्य धातु का निर्माण किया था, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स में देखा कि सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार का अवशेष कहाँ से मिला है। काफी ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, ये जो सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार का अवशेष मिला था ये कौन सा स्थल से प्राप्त हुआ था? तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन में दिया है कि कोलकाता में स्थित एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किस वर्ष हुई। तो दोस्तों ये जो एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना है वो किस वर्ष हुई थी? तो सत्रह सौ चौरासी में जो फ्रेंड वो कोलकाता में स्थित एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किया गया था। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा सत्रह सौ चौरासी। और यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि जो एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना जो फ्रेंड वो किसके द्वारा किया गया था, तो दोस्तों इसकी जो स्थापना है वो पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी में जो फ्रेंड वो सर विलियम जॉन्स के द्वारा किया गया था। तो आपसे क्वेश्चन में ऐसे पूछा जाता है कि जो एशियाटिक सोसाइटी की जो स्थापना है वो किसके द्वारा किया गई, किसके नेतृत्व में हुआ, तो सर विलियम जॉन्स के नेतृत्व में, ठीक है। कब हुआ? तो पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी को।
नेक्स्ट ट्वेंटी एट में दिया है कि सिंधु सभ्यता की उत्तरी सीमा क्या थी। दोस्तों यहाँ से आपका एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा कि जो सिंधु घाटी सभ्यता का उत्तरी सीमा, पूर्वी सीमा, पश्चिमी सीमा या फिर कोई भी आपको पूछ दे दिया जाएगा तो आपको बता देना पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड। तो सिंधु घाटी सभ्यता की उत्तरी सीमा की बात करें तो जो उत्तरी सीमा थी फ्रेंड वो मांदा थी। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा मांदा। ये जो मांदा कहाँ पर स्थित है फ्रेंड, तो ये मांदा है वो जम्मू कश्मीर में स्थित है, ठीक है। ये कौन सा नदी किनारे स्थित है, तो चिनाब नदी के किनारे। तो यहाँ पे सभी से हम लोग जानते हैं कि पूर्वी सीमा, पश्चिमी सीमा, उत्तरी सीमा क्या, तो आप लोग एक बार अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। पूर्वी सीमा पूछेगा फ्रेंड तो ये हो जाएगा आलमगीरपुर में है, पश्चिमी सीमा पूछेगा तो सुतकागेन डोर होगा, उत्तरी सीमा पूछेगा तो मांदा होगा और दक्षिणी सीमा पूछेगा तो दाइमाबाद, ठीक है। इसको आप लोग स्क्रीनशॉट कर लेकर के एक बार अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन में देखिए कि सिंधु घाटी क्षेत्र के लोग भोजन को मीठा बनाने के लिए किस चीज़ का प्रयोग करते थे। आने को ये जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग हैं वो भोजन को मीठा बनाने के लिए इनमें से किसका प्रयोग करते थे, चीनी, गुड़, शहद या फिर इनमें से कोई नहीं। दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग हैं वो भोजन को मीठा बनाने के लिए शहद का प्रयोग करते थे। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दिया गया है कि हड़प्पाई लोग नीला लाजवर्त मणि कहाँ से प्राप्त करते थे। आने को जो हड़प्पाई लोग हैं जो है वो नीला लाजवर्त जो मणि है वो कहाँ से प्राप्त करते थे, तो अफगानिस्तान से प्राप्त करते थे। तो ये कहाँ पर फ्रेंड, तो ऑप्शन यहाँ पे जो राइट आंसर फ्रेंड वो हो जाएगा ऑप्शन ये सोतुरगुई जो कि अफगानिस्तान में स्थित है। तो ऑप्शन ये यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट थर्टी वन में दिया गया कि हड़प्पा सभ्यता के लोग सोना उच्च माल के रूप में कहाँ से प्राप्त करते थे। दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के जो लोग हैं सोना जो है वो दक्षिण भारत से आयात निर्यात करते थे। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा दक्षिण भारत। दोस्तों ये इसका आप लोग एक बार स्क्रीनशॉट लेकर के एक बार अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा कि कौन सा स्थान से जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कहाँ से क्या प्राप्त करते थे। तो मैंने यहाँ पे सभी आपको लिख दिया है, तो प्लीज़ आप लोग एक बार अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट थर्टी टू में देखिए कि हड़प्पा वासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे। काफ़ी ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन फ्रेंड कि जो हड़प्पा सभ्यता के लोग हैं वो कौन सा वस्तु के उत्पादन में सबसे अग्रणी थे। तो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के जो लोग हैं वो सबसे अधिक कपास का उत्पादन करते थे। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट होगा कपास। नेक्स्ट थर्टी थ्री में देखा कि कार्बन डेटिंग के आधार पर विकसित हड़प्पा का काल कब से कब तक माना जाता है ना। ये जो सी फोर्टीन के अनुसार जो फ्रेंड वो हड़प्पा सभ्यता का जो कार्यकाल है वो कब से कब तक माना जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं ये सभी ऑप्शन गलत है। तो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता का जो कार्यकाल है फ्रेंड वो रियल में देखा जाए सी फोर्टीन के अनुसार तो पच्चीस सौ ईसा पूर्व से लेकर के फ्रेंड सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व के बीच माना जाता है, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता का कार्यकाल जो है सी फोर्टीन के अनुसार कब से कब तक है, तो पच्चीस सौ से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व। नेक्स्ट थर्टी फोर में दिया है कि मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है। काफी आसान क्वेश्चन, मोहनजोदड़ो जो है वो पाकिस्तान में स्थित है। तो ऑप्शन यहाँ पे जो राइट आंसर फ्रेंड हो जाएगा ऑप्शन बी पाकिस्तान। कौन सा नदी के किनारे स्थित है फ्रेंड, तो सिंधु नदी के किनारे। कौन सा जिला में फ्रेंड, तो लड़काना जिला में, ठीक है। नेक्स्ट थर्टी फाइव में दिया है कि सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे। यानी सिंधु घाटी सभ्यता में जो घर होते थे वो किस चीज़ से बनाए जाते थे, तो दोस्तों वहाँ पे जो घर होते थे वो ईंटें से बनाए जाते थे। तो ऑप्शन ये है राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट थर्टी सिक्स में दिया गया कि सुमेर से प्राप्त अभिलेख के अनुसार नाविकों का देश किसे कहा जाता है। काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि सुमेर से प्राप्त जो अभिलेख के अनुसार जो है वो नाविकों का जो देश है वो किसे कहा जाता है, तो मेलुहा को जो है वो नाविकों का देश कहा जाता है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट थर्टी सेवन में दिया कि पुरोहित राजा का अवशेष किस नगर से प्राप्त हुआ था। दोस्तों पुरोहित राजा का जो अवशेष प्राप्त हुआ था वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था। तो ऑप्शन ये यहाँ पे राइट आंसर होगा मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट थर्टी एट में देखिए कि हड़प्पा वासी तांबा कहाँ से प्राप्त करते थे। दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के जो लोग हैं वो तांबा कहाँ से प्राप्त करते थे। दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के जो जितने भी लोग होते थे वो तांबा को जो है वो खेतड़ी से प्राप्त करते थे। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा खेतड़ी। नेक्स्ट थर्टी नाइन में देखिए कि सिंधु घाटी सभ्यता में सोना किस स्थान से मिलता था। ये क्वेश्चन रिपीट हुआ दोबारा फ्रेंड कि जो सिंधु घाटी सभ्यता में ये सोना कहाँ से मिलता था, तो दक्षिण भारत से, ठीक है। तो राइट आंसर हो गया दक्षिण भारत। नेक्स्ट फोर्टी में देखिए कि हड़प्पा टीले का उत्खनन सर्वप्रथम अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में किसने किया था। काफी जब भी, भी एक क्वेश्चन कि जो हड़प्पा टीले का उत्खनन जो है वो अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया, तो चार्ल्स मेसन के द्वारा जो फ्रेंड वो हड़प्पा टीला का उत्खनन जो है वो पहली बार अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में किया गया। तो ऑप्शन ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट थर्टी वन, फोर्टी वन में दिया कि हड़प्पा सभ्यता में प्राप्त अवतल चक्की पर किस पुराविद ने प्रकाश डाला। तो दोस्तों फोर्टी वन का जो करेक्ट आंसर है वो जो अर्नेस्ट मैके। जी हाँ दोस्तों अर्नेस्ट मैके के द्वारा जो है वो हड़प्पा सभ्यता में जो प्राप्त अवतल चक्की है इन्हीं के जो पुराविद पर प्रकाश डाले थे। तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा अर्नेस्ट मैके। नेक्स्ट फोर्टी टू में देखिए कि मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है। काफी ज़्यादा भी क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए ये जो मोहनजोदड़ो है वो कौन सा भाषा का शब्द है। तो दोस्तों मोहनजोदड़ो जो है वो सिंधी भाषा का शब्द है। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो मृतकों का टीला। कौन सा नदी के किनारे स्थित है, तो सिंधु नदी के किनारे, ठीक है। राय बहादुर दयाराम साहनी ने कहाँ उत्खनन करवाया था। दोस्तों राय बहादुर दयाराम साहनी जो है वो सबसे पहले जो है वो हड़प्पा का उत्खनन करवाया था। कब किए थे फ्रेंड, तो इसका उत्खनन जो है वो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में किए थे, ठीक है। नेक्स्ट फोर्टी फोर में दिया गया कि निम्नलिखित हिंदू देवता ओमेश कौन शैवेद सभ्यता का प्रमुख देवता है ना। वो ये जो सिंधु घाटी सभ्यता में इनमें से कौन सा देवता जो एक प्रमुख देवता थी, तो शिव जो फ्रेंड वहाँ की एक प्रमुख देवता थी। तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा शिव। नेक्स्ट फोर्टी फाइव में दिया है कि पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन नहीं आता है ना, इनमें से कौन सा जो है वो पुरातत्व के अंतर्गत नहीं आएगा, साहित्य, सिक्का, अभिलेख या फिर भग्नावशेष। तो दोस्तों ऑप्शन ये राइट आंसर होगा, साहित्य जो है वो पुरातत्व के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है। नेक्स्ट फोर्टी सिक्स में दिया है कि कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की, यानी आपको बताना कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की जो स्थापना है वो किसके द्वारा किया गया था। तो दोस्तों इसकी जो स्थापना है वो विलियम जॉन्स के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा विलियम जॉन्स। कब किया गया था फ्रेंड, तो पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी को, ठीक है। नहीं देखते हैं अगला क्वेश्चन दिया गया फोर्टी सेवन में कि पहली बार हड़प्पा को किस वर्ष उत्खनित किया गया, तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। काफी आसान क्वेश्चन, तो ऑप्शन ये यहाँ पे राइट आंसर होगा उन्नीस सौ इक्कीस।
फोर्टी एट में देखिए कि सिंधु सभ्यता में गोदीवाड़ा का अवशेष मिला था। आने को ये सिंधु घाटी सभ्यता में ये जो गोदीवाड़ा का अवशेष मिला था वो कहाँ से मिला था? तो दोस्तों गोदीवाड़ा का जो अवशेष है वो लोथल से मिला था। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा लोथल। नेक्स्ट फोर्टी नाइन में देखिए कि लोथल किस नदी के किनारे स्थित है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो लोथल है वो कौन सा नदी किनारे स्थित है? तो लोथल जो है वो भोगवा नदी किनारे स्थित है। तो ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर सी भोगवा नदी। कौन सा राज्य में स्थित है फ्रेंड? तो ये जो लोथल है फ्रेंड ये गुजरात में स्थित है, ठीक है। और इसकी खोज है वो एस आर राव के द्वारा किया गया था। नहीं पचास फिफ्टी में देखिए फ्रेंड, जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष किस वर्ष मिले। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपको लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखना है। मैंने इस वीडियो में दो क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखने के लिए बोला था, तो प्लीज आप दोनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखेगा। और आप पचास क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का आंसर जान रहे थे दोस्तों, प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये भी जरूर लिखेगा। और दोस्तों इस तरह हर एक Chapter का यदि आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानना चाहते हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे इस चैनल के प्ले लिस्ट में दोस्तों सभी सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन करवा दिए गए, तो प्लीज यदि आपने नहीं देखे तो प्लीज जाकर देख ले। और जिन भाई बहनों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो लोगों को तहे दिल से धन्यवाद। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड इस चैनल में आपको एकदम क्लास ट्वेल्व का एकदम बेहतरीन तरीके से तैयारी करवाया जाएगा, ठीक है।